अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इंशाल्लाह अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं गट, ठीक है। तो गट हमारे पास क्या होती है और उसकी अ, मतलब कौन सी जॉइंट्स को मोस्टली इफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम इसमें पढ़वाएंगे। ये है हमारे पास कोर्स कंटेंट के मुताबिक KMU, ठीक है, कि वो कंप्लीट स्लाइड्स है गट्स के बारे में, ठीक है, एक्सप्लेनेशन है। तो अगर आप KMU Nursing Lecture Ahmad पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ठीक है, ताकि नहीं आने वाली नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच जाए, ठीक है। तो हमारे पास क्या होती है कि what is gut, ठीक है। तो gout is characterized by inflammation, inflame, painful joints due to the formation of crystal deposit at the joint, also known as the disease of the disease of king, ठीक है। तो देखिए हमारे पास क्या होती है कि जब इन्फ्लेमेशन हो जाती है किसी चीज़ में, जॉइंट में, और फिर वो पेनफुल आपको फील होंगे, तो ये हमारे पास क्या है। लेकिन मेनली जो गट आ, किस चीज़ से अकर होती है ना, तो वो हमारे पास uric acid होती है, ठीक है। तो uric acid से फिर क्रिस्टल बन जाती है और यह आपकी जॉइंट वगैरह, ये पेशेंट की जॉइंट में क्या होती है, डिपॉजिट होती है। तो जब ये डिपॉजिट होती है तो फिर आ, क्या होती है, उसमें पेन और swelling, इन्फ्लेमेशन, ये सब चीज़ें अकर होती है। तो ये MCQs के लिए आपने याद रखना है कि हमारे पास क्या होती है कि the disease of king कौन सा डिजीज़ है, तो हमारे पास क्या है, गट है, ठीक है। तो gout affected more men than women, ठीक है, and it is often associated with obesity, hypertension, high blood sugar, high blood pressure, sorry, और जो हाइपरलिपिडीमिया है, मतलब high level of lipid in the blood and diabetes, ठीक है। तो हमारे पास गट मोस्टली मेन को इफेक्ट करते हैं और वुमेन जो है लेस इफेक्ट करते हैं, लेकिन उसने रीजन ये दिया हुआ है कि ओबेसिटी और हाइपरटेंशन की वजह से, ठीक है। हर टाइम जो है हाइपरटेंशन वगैरह या ज़्यादा लिपिड लिपिडी चीज़ें खाती है ना, आ, और आ, तो इस पर्सन को ज़्यादा क्या है चांसेस है कि उसको गट क्या अकर हो जाए, ठीक है। तो गट की जो थोड़ा स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो ये मोस्टली जो जॉइंट्स होते हैं ना, तो जॉइंट्स की इन्फ्लेमेशन वगैरह उसमें हो जाती है, ठीक है। तो ये redness आ जाती है तो एक्यूट टाइम पे, ठीक है, एरिथीमिया वगैरह आकर होती है, ठीक है। लेकिन जो क्रोनिक में चले जाती है तो उसकी जो जितने भी जॉइंट्स होती है उसमें इन्फ्लेमेशन वगैरह आकर होती है, ठीक है। तो इसको कहते हैं टोपी लैम्प्स, ठीक है। टोपी लैम्प्स बाद में आएंगे, फिर आपको थ्योरी में दिखाएंगे, ठीक है। लेकिन आपको ये याद रखना है कि टोपी लैम्प हमारे पास क्या है, ये इस चीज़ को ही कहते हैं, ठीक है।
फिर आती है कि उसकी इंसिडेंस क्या है, मतलब ये उसकी आ, कितने पीपल ये पिक करते हैं, ठीक है। अभी करंटली तो गट अगर in approximately 840 out of every one lakh, ठीक है। तो वन लाख पीपल में जो है वो क्या होती है, मतलब 840 इफेक्ट करते हैं, समझ गए students. It is rare in children, ठीक है। तो ये चिल्ड्रन में क्या होती है, रेयर होती है, समझ गए student. Age of forty and fifty are more likely to develop gout than women, ठीक है। Who rarely develop the disorder before menopause. देखिए हमारे पास ज़्यादातर जो मतलब फोर्टी फिफ्टी एज के लोग होते हैं ना, तो ये गट आकर होती है। तो वुमेन में फोर से लेके फिफ्टी एज तक होती है, मतलब फिफ्टी एज से अबव भी होती है ना। वजह यही है कि मेनोपॉज हो, मेनोपॉज की वजह से, ठीक है। ये disorder before and after the menopause, ये आ, मतलब बिफोर द मेनोपॉज ये कम होती है वुमेन में, लेकिन आफ्टर द मेनोपॉज ये बहुत ज़्यादा ज़्यादा हो जाती है। रीजंस यही है कि जो एस्ट्रोजन हार्मोन होती है ना, तो ये कमी, उसकी कमी आ जाती है, तो उसकी वजह से ये मसला क्रिएट होती है। People who have had an organ transplant are most susceptible to gout, ठीक है। तो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन होने की वजह से जो है एक पर्सन को ये गट वगैरह डिजीज़ अकर हो जाती है, ठीक है, चांसेस है। फिर हमारे पास काजेस ऑफ गट डिजीज़ होते हैं, तो रिस्क फैक्टर होती है ना, तो रिस्क फैक्टर हमें हमारे पास आती है कि जो genetic may play a role in determining a person risk since up to 18% of people with gout have a family history of the disease। देखिए फैमिली हिस्ट्री की वजह से ये गट डिजीज़ मोस्टली 18% उसने दिया हुआ है, ठीक है। तो ये भी एमसीक्यू से याद रखने कि 18% जो है फैमिली हिस्ट्री से जेनेटिक की वजह से क्या होती है, गट डिजीज़ अकर होती है, ठीक है। स्पेसिफिक उसने परसेंटेज दिया हुआ है इसीलिए, ठीक है। फिर क्या है कि gender and age relate age are related to the risk of developing gout, ठीक है। तो जेंडर मतलब फीमेल और मेल की जेंडरी, ठीक है, और जो एज होती है ना, तो ये बहुत ज़्यादा रिस्क होती है, ठीक है, गट डिजीज़ में डेवलप होने के लिए, ठीक है। तो being overweight increase the risk of developing hyperuricemia and gout, ठीक है। तो हाइपर यूरिसीमिया हमारे पास जो uric acid की ज़्यादा हो जाती है हमारी बॉडी में, तो ये किस वजह से होती है, ये हमारे पास ओवरवेट और ये ओबीस ओबीसी ओबिसिटी की वजह से होती है, ठीक है। तो ये रिस्क फैक्टर है किस चीज़ को, गट डिजीज़ को डेवलप होने के लिए, ठीक है। फिर drinking too much alcohol can lead to hyperuricemia because it interfere with the removal of uh, uric acid from the body. तो अगर एक पर्सन ऐसा हो कि वो ड्रिंकिंग करा रहा हो, मतलब वो अल्कोहल वगैरह ये चीज़ें पीते हैं ना, तो फिर ये इफ़ेक्ट होती है कि जो uric acid हमारे ब्लड में है तो वो सही तरीके से फिर किडनी से रिमूव नहीं होती, ठीक है। तो फिर ये आपकी फिल्ट्रेशन से इंटरफेयर करवाते हैं और मसला क्रिएट हो जाती है, समझ गए स्टूडेंट। फिर eating too many foods rich in purine can cause or aggravated gout in some people, ठीक है। तो कुछ पीपल में जो है ये क्या होती है, मतलब जो फूड रिच प्यूरिन, प्यूरिन हमारे पास एक नाइट्रोजनियस बेस होती है, ठीक है। तो जब ये ज़्यादातर खाते हैं ना, तो जब प्यूरिन की मतलब फिर आ, क्या होती है, मेटाबॉलिज्म हो जाती है, तो इससे बन जाती है uric acid, और तो ये uric acid फिर ब्लड में सर्कुलेट होती है, अगर ज़्यादा हो जाती है तो हाइपर यूरीमिया, तो ये रिस्क काज है किस की, गट की। तो फिर आते हैं कि हमारे पास टाइप्स है, मतलब जो कंडीशन के बेस पे, ठीक है। तो प्राइमरी हाइपर यूरीमिया, तो प्राइमरी हाइपर यूरीमिया में सिर्फ और सिर्फ जो है elevated serum uric urate level होती है, uric acid, ठीक है। Or manifestation of urate deposition appear to the to be consequences of faulty uric acid metabolism. जब क्या होती है प्राइमरी हाइपर यूरिसीमिया में सिर्फ और सिर्फ आपकी ब्लड में uric acid की लेवल बढ़ जाती है, ठीक है। और ये uric acid की लेवल बढ़ जाने की वजह से फिर वो डिपॉजिट होती है joints वगैरह में, ठीक है। और ये आ, क्या होती है, मेटाबॉलिज्म जब ख़राब हो जाती है तो मतलब हाइपर मेटाबॉलिज्म जब होती है ना प्यूरिन की, तो ये मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो होती है वो हमारे पास गट डिजीज़ का होता है, ठीक है। It is caused by several dieting and starvation, exercise, intake of food high in purine, shelf life and organ meat and uh, are heredity. देखें ये मोस्टली जो काज होती है ना, मसला क्रिएट होती है ना, तो वो ज़्यादातर जब एक पर्सन स्टार्वेशन में रहते हैं, मतलब भूख वगैरह में रहते हैं, ठीक है, या एक्सेसिव इंटेक करते हैं फूड वगैरह के, तो फूड में कौन सी चीज़, प्यूरिन के, ठीक है। तो प्यूरिन किस चीज़ों में है, मतलब शेल फिश में होती है या अदर आर्गन होती है, मतलब लिवर वगैरह कोई भी खाते हैं या मीट वगैरह, ठीक है। और ये हेरिडिटी भी होती है, ये आपने याद रखना है। पहले हमने बताया कि 18% जेनेटिक प्रोबेबिलिटी है कि काज हो जाएगा, ठीक है। फिर आते हैं सेकेंडरी हाइपरयूरिसीमिया में हमारे पास गोल्टी जो फीचर होते हैं ना, secondary to any of a number of genetic or acquired process including condition in which there is an increase in a cell turnover turnover and increase in the cell breakdown. तो हाई जो सेकेंडरी हाइपर यूरिसीमिया होती है ना, तो ज़्यादा जब uric acid की लेवल ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, या आपकी नंबर ऑफ जेनेटिक्स मतलब आपकी जीन जो होती है आप पे डोमिनेट हो जाती है, ठीक है। एज के साथ साथ जीन अपना इफेक्ट शो करते हैं ना, तो जब जेनेटिक की वजह से अगर हो तो फिर सेकेंडरी जो हाइपर यूरिसीमिया है या सेकेंडरी गट्स हम कहते हैं, तो ये अगर जेनेटिक्स की वजह से हो तो फिर टाइम के साथ साथ फिर आप पे इम्प्लीमेंट होंगी और आपको जॉइंट वगैरह में इन्फ्लेमेशन और deposition of uric acid start होंगे। लेकिन अगर ये एक्वायर्ड प्रोसेस है, एक्वायर्ड प्रोसेस वो प्रोसेस होती है जो बाहर की मतलब फैक्टर्स की वजह से, लाइफस्टाइल की वजह से, आ, खाने पीने की जो लाइफस्टाइल है या आपकी जो मतलब वॉकिंग या एक्सरसाइज है या नहीं है, ठीक है, तो ये सब प्रोसेस की वजह से जब आपकी आ, क्या होती है ब्रेकडाउन हो जाती है, आपकी सेल की ब्रेकडाउन ज़्यादा हो जाती है ना, तो फिर क्या होती है ये गट डिजीज़ आकर होती है। तो आ, क्या होती है कि alter renal tubular function and some drugs attribute to uric acid under secretion excretion, ठीक है। तो अगर मैंने पहले आपको बताया कि अगर एक पर्सन हो, ये भी सेकेंडरी काज है, ठीक है, अल्कोहल का आता है, सॉरी मतलब जो अल्कोहल पीते हैं ना, तो अल्कोहल पीने ड्रिंकिंग होने की वजह से जो है uric acid की एक्सक्रीशन जो होती है किडनी से वो ख़राब हो जाती है। तो जब किडनी से सिक्रीशन मतलब एक्सक्रीशन नहीं होती uric acid की, तो फिर वो तो आपके ब्लड में अकोमुलेट होंगे, तो जब ब्लड में अकोमुलेट होंगे तो वो आपके जॉइंट में चले जाती है और डिपॉजिट होती है। फिर आते हैं कि सर्टेन मेडिसिन जो can reduce the body ability to remove a uric acid, ठीक है। तो मुख्तलिफ़ किस्म के मेडिसिन हैं जो आपकी uric acid लेवल को ख़राब कराते हैं ताकि वो रिमूव हो जाए, ठीक है। तो या मतलब क्या है कि और uric acid की जो ज़्यादा लेवल होती है तो वो हम कौन कौन सी मेडिकेशन पे कम करते हैं, तो ये हमारे पास डाययूरेटिक्स होती है which decrease the amount of uric acid pass into the urine. तो जब हम डाययूरेटिक्स देते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है फिल्ट्रेशन होती है और यूरिन वगैरह चली जाती है। फिर आते हैं कि जो सिलिकेट्स जो होती है are inflammatory medicine made up made from salicylic acid, ठीक है, सच एज एस्प्रिन। एस्प्रिन वगैरह ये जो है सैलिसिलिक एसिड है, तो इसकी वजह से जो है इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस जो होती है जॉइंट में वगैरह इसमें कम हो, इसकी वजह से कम हो जाती है सैलिसिलिक एसिड, ठीक है। Disease in which there is increase turnover, leukaemia, myeloma, in some types of anaemia, ठीक है। तो अगर रेयर डिजीज़ क्या हो जाती है, ओवर इंक्रीज हो जाती है गट्स वगैरह, तो फिर आपको जो ल्यूकीमिया होती है ना, वाइट ब्लड सेल की जो कमी होती है, या माइलोमिया जो होती है, मतलब आपकी जो आ, क्या होती है मसल वगैरह इफेक्ट हो जाती है, ठीक है।
और आपकी मुख्तलिफ़ किस्म के मतलब सिकल सेल एनीमिया या मतलब आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया और इसी तरीके से और जो है फोलिक एसिड एनीमिया, ये सब एनीमिया और काज हो सकती है इसकी वजह से। अगर ये डिज़ीज़ बहुत ज़्यादा सिवियर में चली सिविरिटी में चली जाती है। डिज़ीज़ कौन सा डिजीज़, uric acid की लेवल जब ज़्यादा हो जाती है आपकी बॉडी में, ठीक है, तो ये चीज़ें इफेक्ट करते हैं। अल्टर रीनल ट्यूबुलर फंक्शन, ठीक है, तो अल्टर आपकी जो रीनल ट्यूब्यूल होती है उसकी फंक्शन फिर क्या होती है, अल्टर हो जाती है। Cephalosporin are medicine used to suppress the immunity, the body immune system used in transplanted organ। अगर एक पर्सन ऐसा हो कि वो ट्रांसप्लांट करवाते हैं ऑर्गन, ठीक है, तो उसके लिए हम सेफालोस्पोरिन देते हैं ताकि उसकी जो इम्यूनिटी होती है वो लो हो जाए, ताकि उस ऑर्गन को क्या कर लें, रिजेक्ट ना करे, ठीक है, तो उसकी वजह से ये हम देते हैं, ठीक है। तो अगर आ, ये मेडिसिन किसी पर्सन ने ज़्यादा यूज़ की तो इसकी वजह से जो है वो फिर uric acid की लेवल कम हो सकती है। लियो डोपा जो है ये हमारे पास in the treatment of Parkinson disease के लिए एक क्या है, मेडिसिन है, ठीक है। तो ये भी अगर एक पर्सन यूज़ करते हैं तो इसी वजह से ही uric acid की लेवल में कमी हो सकती है। फिर आता है कि जो साइन symptoms होती है तो कौन कौन से है, तो हाइपर यूरिसीमिया होती है। हाइपर यूरिसीमिया वो कंडीशन होती है जो uric acid लेवल आपके बॉडी में ज़्यादा होंगे, ठीक है। अगर जब आप लैब टेस्ट करवाएंगे तो जो ऑब्जेक्टिव है तो स्वेलन जॉइंट आपको देखने, जब आप देखते हैं तो उसकी जॉइंट में स्वेलिंग होंगी, प्योर होंगी, ठीक है, इन्फ्लेमेशन प्रोसेस स्टार्ट होती है, इसी वजह से प्योर होती है। जनरल फीलिंग ऑफ इलनेस होती है, ठीक है, मतलब जो मलेरिया फैटिग होती है एक इस पर्सन को जिसको गट डिजीज़ है। Presence of uric acid crystal and joint fluid, ठीक है, तो और जो क्रिस्टल होती है ना तो ये भी आ, हो सकती है इस पर्सन को। चिल्स हो सकती है, मतलब इसकी जो वो वाइब्रेटरी सा मतलब बॉडी होती है तो उसमें कूलनेस आ सकती है बॉडी में। Hard lump of urate crystal deposit under skin tophi, ठीक है, तो जो हमने पहले आपके बात की ना जो स्ट्रक्चर में तक आया टोपाई हैंड फिंगर के, ठीक है, तो ये है हार्ड हो जाती है क्योंकि क्रिस्टल वगैरह की डिपोजिशन हो जाती है uric acid की। More than one attack of acute arthritis, ठीक है, जब ज़्यादा हो जाती है एक्यूट अटैक से, ठीक है, तो ये मसला क्रिएट हो सकती है। फिर आते हैं कि जो आर्थराइटिस होती है Arthritis that develop in one day producing a swollen redness red and warm joint, ठीक है। तो आर्थराइटिस ये सब चीज़ें डेवलप होती हैं वन डे, और जब ये आर्थराइटिस अकर होती है तो आर्थराइटिस की वजह से ही डायरेक्टली swelling वगैरह ये redness आ जाती है। तो ये redness जब आ जाती है तो उस joint की जो जितने भी ब्लड वेसल आया हुआ है और आपकी कंडीशन क्या है कि uric acid लेवल आपकी बॉडी में ज़्यादा है, तो ये आपकी किस जगह में रह जाती है, बोन बोन में, ठीक है, बोन की जो joint होती है। फिर attack of arthritis in only one joint, usually the toe, ankle and knee. तो ज़्यादातर जो आर्थराइटिस होते हैं ना, आ, मतलब आ, जो हम स्टडी करते हैं Gout disease, ठीक है, तो ये mostly one only one joint को अफेक्ट करते हैं, मतलब एक joint को, ठीक है, एट अ टाइम। तो एंकल या नी वगैरह इसमें टॉय में। तो पैथोफिजियोलॉजी ऑफ the guts यही है कि हमारे पास uric acid is the substances that result from the breakdown of the purine which are part of all human tissue and are found in many foods, ठीक है। तो ज़्यादातर मुख्तलिफ़ किस्म के फूड्स में ये चीज़ प्रेजेंट होती है ज़्यादा मकदार में। तो जब प्यूरिनेटेड फूड एक पर्सन ज़्यादा खाते हैं ना, तो इस प्यूरिन ब्रेक डाउन हो जाती है लिवर में और लिवर में uric acid बन जाती है, ठीक है, और ये uric acid फिर सर्कुलेशन में आ जाती है। तो normally uric acid is dissolve in the blood and pass through the kidney into the urine. तो नॉर्मली uric acid मतलब इसी तरीके से पैदा होती है और यूरिनेशन में चले जाती है। लेकिन क्या होती है, if the body increase its production of uric acid or if the kidney does not eliminate enough uric acid from the body, a level of it is built up in the blood. तो जब build up हो जाती है, आ, क्या होती है, ब्लड, ठीक है, ब्लड में uric acid की लेवल, और फिर ये एलिमिनेट नहीं हो रहा हो, ठीक है, क्योंकि एक लिमिट होती है ना, हर चीज़ की एक्सक्रीशन की एक लिमिट है। तो जब इसकी सिक्रीशन ज़्यादा हो जाती है और प्यू जो प्यूरिन प्यूरिनेटेड डाइट होती है वो एक पर्सन ज़्यादा खाता है ना, तो ये मसला उसको आता है। हाँ, तो जब ये uric acid वो एक्सक्रीट एलिमिनेट नहीं करवाते तो ये आपके ब्लड में ही बिल्डअप हो जाती है। तो जब बिल्डअप हो जाती है तो क्या होती है, hyperuricemia also may result when a person eat too many high purine food, ठीक है, such as liver and dried beans and peas, ठीक है। तो ये मुख्तलिफ किस्म की जो लोबिया वगैरह ये चीज़ें या लिवर वगैरह होती है ना, तो ये सब चीज़ें अगर एक पर्सन ज़्यादा खाते हैं ना तो उसको कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा है। फिर hyperuricemia is not a disease and is may itself it is not a dangerous, ठीक है, ये पर खुद जो है हाइपर यूरिसीमिया डिजीज़ नहीं है, ठीक है, लेकिन उसकी फिर जो नताइज है वो ख़तरनाक है, ठीक है।
However, if excess uric acid crystal form as a result of the hyperuricemia, gout can develop, ठीक है। तो जब हाइपरयूरिसीमिया कंडीशन होती है, ज़्यादा हो जाती है uric acid के, तो फिर एक गट डिजीज अकर होती है। तो ये कॉम्प्लिकेशन हो गया, मसला बन गया ना। तो the excess crystal build up in the joint space causing inflammation, ठीक है। तो फिर क्या होता है, क्रिस्टल जो आ, मतलब क्या होती है, uric acid crystal, ठीक है। तो ये ज़्यादा बिल्ड अप हो जाती है और इन्फ्लेमेशन वगैरह कहाँ से हो जाती है। फिर deposit of uric acid called tophi, ठीक है। तो डिपॉजिट जब uric acid मतलब आ, क्या होती है, joints में डिपॉजिट होते हैं तो उसको हम टोफाई कहेंगे, ठीक है। तो एमसीक्यूज के लिए याद रखें, सिंगुलर टोपस होती है। Can appear a limb as a lump under the skin around the joint and it is a, it is the rim of the uh, ear, ठीक है। ये ज़्यादातर जो है एयर में भी हो सकती है टोपाई, ठीक है, और फिंगर वगैरह में भी हो सकती है, ठीक है। जॉइंट में मेटाकार्पोफेलेंजियल जो जॉइंट है। In addition, uric acid a crystal can collect in the kidney and cause kidney stone, ठीक है। ज़्यादातर जो है uric acid पर किडनी में ज़्यादा चले जाते हैं और उस जगह में डिपॉजिट होती है और स्टोन, uric acid स्टोन बन जाती है। फिर क्या होती है पैथोफिजियोलॉजी ऑफ the guts. तो gout initially affected the joint in the big toes, ठीक है। तो जो बिग टॉयज होती है ना उसकी इफेक्ट करवाते हैं। It is can affected ankle, heel, knee, wrist, finger and elbow, ठीक है। तो ये रीजन है कॉमनली जो इफेक्ट करते हैं, ठीक है। The disease can progress through four stages, तो इसकी फोर स्टेजेस है इस डिजीज़ के प्रोग्रेस होने की, ठीक है। तो एक हमारे पास क्या है कि एक asymptomatic and without symptom hyperuricemia है, मतलब in this stage a person have elevated level of the uric acid in the blood but no other symptom. तो ये हमारे पास ब्लड में क्या होती है, हाँ हाइपर हो जाती है, लेकिन उसमें कोई भी किसी तरह का भी क्या होती है सिम्टम वगैरह अकर नहीं होती। A person in this stage does not usually require treatment. तो फर्स्ट स्टेज जो है एसिम्टोमेटिक होती है, उसमें कोई भी Treatment वगैरह हम नहीं देते क्योंकि हमें पता नहीं चलता, ठीक है। फिर हमारे पास दूसरी जो स्टेज है वो हमारे पास एक्यूट गट और एक्यूट गोटी अर्थराइटिस है, ठीक है। तो deposition of the uric acid crystal in the joint space leading to a sudden onset of intense pain, swelling and joint and warm and tenderness joint, ठीक है। तो ये मतलब पेन, इन्फ्लेमेशन, ये चीज़ें सब अकर होती है, ठीक है, क्योंकि uric acid की डिपोजिशन हुआ है जॉइंट में, ठीक है। तो एक्यूट गट में डिपोजिशन ऑफ the uric acid होती है, ये याद रखने एमसीक्यूज के लिए। Occur at night and early morning triggers by stressful uh, events, alcohol and uh, क्या होती है Drugs and the presence of another illness, कोई भी अनदर इलनेस हो या मतलब स्ट्रेस वगैरह हो, ठीक है, तो ये चीज़ें या कोई भी मेडिसिन वगैरह हम ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं तो इसकी वजह से अर्ली मॉर्निंग सिकनेस क्या होती है, जो अर्ली और नाइट मॉर्निंग या नाइट, इस दो कंडीशन में पेन बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, स्टिफनेस वगैरह ज़्यादा हो जाती है, तो इसी वजह से जो है फिर क्या होती है,
ठीक है, तो ये हमारे पास दो कंडीशन में बहुत ज़्यादा स्टिफनेस आ जाती है। और फिर क्या होती है, ये अगर एक पर्सन पे मतलब स्ट्रेसफुल कंडीशन हो या अनदर इलनेस हो तो उसकी वजह से ये गट डिजीज़ मोस्टली इफेक्ट होती है। तो early attack usually subsides within three to ten days, ठीक है, तो ये अटैक मतलब थ्री टू टेन डेज लेते हैं, फिर इसके बाद जो है early and without treatment and the next attack may not occur for month or even year, ठीक है। तो एक जो अटैक होती है मतलब थ्री टू टेन डेज लेते हैं, लेकिन जो दूसरी अटैक होती है ना तो वो मंथ या इसी तरह ईयर में इफेक्ट हो जाती है। फिर आते हैं जो इंटर इंटरवल और इंटर क्रिटिकल जो गट्स होते हैं ना, तो ये थर्ड स्टेज है। तो the the period between acute attack, ठीक है, in this stage a person does not have any symptom and have normal joint function. इसमें भी मतलब ये हमारे पास क्या होती है, एक्यूट अटैक होती है उसके दरमियान, ठीक है, लेकिन दिस स्टेज में कोई सिम्टम वगैरह ये क्या होती है, नॉर्मल जॉइंट की फंक्शन क्या होती है, नहीं होती, ठीक है। ठीक है, तो ये क्या होती है कि person does not have any symptom has a normal joint function, ठीक है, तो ये नॉर्मल नहीं होती सिम्टम, ठीक है, लेकिन क्या होती ये स्टेज भी हम आपको आ, क्या होती है मतलब क्रिटिकल होती है ये स्टेज, ठीक है, इंटरनल ही इंटरनल आपकी पेन होंगी। फिर फोर नंबर स्टेज जो है वो क्रोनिक ट्रोपियस जो आ, क्या होते हैं ट्रोपेटियस जो गट्स हैं, तो ये स्टेज हमारे पास this is the most dis disabling stage of the guts होती है, ठीक है, क्योंकि ये क्रोनिक टाइम पे आती है और ये फिर इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस और ये पेन वगैरह ये तो बहुत ज़्यादा होंगी ना इसमें, तो इसीलिए जो है ये क्रोनिक ट्रोपेस ट्रोपस जो आ, क्या होती है गट स्टेज होती है। तो usually develop over a long period such as ten year, ठीक है, तो टेन ईयर के बाद ये पीरियड, ये भी एमसीक्यूज के लिए याद रखें कि टेन ईयर के बाद जो है वो कौन सी स्टेज अगर होती है तो फोर नंबर, ठीक है। Permanent damage to the affected joint and sometime to the kidney, ठीक है। हाँ, तो ज़्यादातर जो है प, किस चीज़ के
जब joint की मोस्टली परमानेंट डैमेज करा देती है, ठीक है ये, और समटाइम किडनी को भी, किडनी को इसीलिए कि ज़्यादा uric acid जब किडनी में अकोमुलेट हो जाती है तो फिर किडनी ब्लॉक हो जाती है, ठीक है। With proper treatment, most people with gout does not progress uh, to this evidence uh, advanced stage, ठीक है। तो इस स्टेज से पहले अगर कोई भी एसिम्टोमेटिक या एक्यूट या इंटर या इंटर इंटरवल जो इंटर क्रिटिकल गट्स, इस थ्री स्टेजेस में कोई भी Treatment ले ली किस पर्सन ने, ठीक है, तो ये जो क्रोनिक ट्रोपियस गट्स होती है एडवांस, इसमें ये नहीं चलती, ठीक है, लेकिन Treatment लाजमी होंगी, होनी चाहिए। तो डायग्नोसिस ऑफ गट्स हम किस लिए लेते हैं कि किस लिए लेते हैं और कैसे, तो इसीलिए लेते हैं ताकि उसकी कोई भी इंटरनल uric acid की लेवल चेक कर लेते हैं। और कैसे लेते हैं, तो फाइन नीडल एस्पिरेशन, ठीक है, आपका साइनोवियल फ्लूइड, तो साइनोवियल फ्लूइड हम ले लेते हैं और फिर लैब में टेस्ट करवाते हैं। तो तो एक्यूट गट जो Treatment है, मतलब उसके लिए हम क्या करवा, मतलब जो तो नॉनसेड जो है हमारे पास, अनलेस अगर एक पर्सन की कार्डियो जो कार्ड मसला ना हो, ठीक है, या रीनल इंसफिशिएंसी वगैरह, ठीक है, तो नॉनसेड आपने यूज़ करना है। फिर जो इंडोमेथासिन है, ठीक है, तो ये भी फिफ्टी एम जी मतलब फोर टाइम डे जो है मतलब यूज़ करना है, ठीक है, तो इससे रिलीफ हो सकती है गट्स पेन वगैरह की, ठीक है। तो नेप्रोक्सेन है, ठीक है, मतलब eight twenty five M G once, ठीक है, देन मतलब एवरी एट आवर के लिए मतलब three time a day two seventy five लेना है, ठीक है। तो ये डोजेस हैं किस चीज़ के, मेडिसिन्स के Treatment के लिए, ठीक है, फार्माकोलॉजिकल Treatment। तो तो जो हमारे पास ये जो सोलोनेडिक है, ये भी हमारे पास एक टैबलेट है, वो हमारे हमने यूज़ करना है किस चीज़ के लिए कि two hundred M G two time a day, ठीक है। तो corticosteroid intra articular one joints systemic multiple joint, ठीक है। तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड अगर मल्टीपल joint इफेक्ट हुआ है, ठीक है, या इंट्रा कार्टिकुलर मतलब joint के दरमियान जो कार्टिलेज है वो इफेक्ट हुआ है, तो आपने two twenty to thirty M G per day आपने यूज़ करना है सिस्टमिक यूज़, ठीक है। तो ये भी आपने सिस्टमिक यूज़ करवाने। अगर आ, आपको क्या हुआ है, रो मतलब गट डिजीज़ हुआ है, ठीक है, तो जो।